लोहुडी से पहले हो सकती है कैबिनेट दिल्ली से लौटते ही सीम सुखविंदर सिंग सुखु ने बुलाय अफसर नई सरकार में कैबिनेट की पहली बैठक जल्द हो सकती है मुख्य मंदरी सुखविंदर सिंग सुखु ने जस तरह से दिल्ली से लौटते ही मुख्य सचिव और सामाने प्रशासन विवाग के प्रधान सचिव के साथ बैठक की है उससे लग रहा है कि लोडी से पहले भी बै पहली प्रात्मिक्ता कैबिनेट की बैठक है मुख्य मंतरी ने दिल्ली से आने के बाद сचिव प्रबूस सकसेना को पहली कैबिनिट के एजिनड़ा पर काम करने के नरदेश दिये है इस बैठक में यूर्ड pen忙 को हिमाचन में बहाल करने का फैसला लिया जाएगा ओ जिमें सरकारी करमचारियों के तबादलों को लेकर इंतजार काफी लंबा हो गया है पूर्व सरकार के दौरानिक 30 दिसमबर तक संभावित वेकेंसी के पदों पर किये गए तबादला आदेशों पर भी वरतमान सरकार ने रोक लगा दी है ऐसे में इस बारे में अभी फैसला लेना जरूरी है उसे बारे में भी जारी हो सकती है चाहां तक काबिनिट विस्तार की बात है तो उसके लिए अभी समय लगीगा अब पीम से मिलने का समय लेंगे सीम मुख्यमंत्री सुक्विंदर सिंग सुक्खो कैबिनेट की बैठक करने के बाद दिल्ली जाएंगे और प्रधान मंत्री से मिलने का समय भी लेंगे मंगलवार को दिल्ली से लोटने के बाद ये बात उन्होंने कही इस से पहले भी मुख्यमंत्री प्रधान मंत्री से मिलने गए थे लेकिन भारत जोड़ो यात्रा से आने के बाद प्रूटोकॉल के तहत हुए टेस्ट में वे कुरोना संक्रमित पाई गए थे इस से कारण प्रधान मंत्री से ये मुलाकात नहीं हो पाई थी इसी तरह की जानकारी और लेटिस्ट अप्टिस्ट के लिए डीजी हमाजल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें यदि आपके कोई सुझाओ है या सवाल है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखे